इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है आसवित जल विद्युत का चालक क्यों नहीं होता जबकि वर्षा जल होता है। इसका हमें कारण बताना है और ये क्वेश्चन हमारा दो नंबर के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि ये क्वेश्चन हमारा 2024 के एग्जाम में भी आ चुका है। तो आप इस क्वेश्चन को इस साल के लिए भी जरूर तैयार करके जाएं। इस क्वेश्चन के पूरे पूरे चांसेस हैं कि ये हमारा दोबारा रिपीट हो सकता है और ये कारण वाले क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आते ही रहते हैं, तो आप इस तरीके के क्वेश्चंस को जरूर तैयार करके जाएं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है जो हमारे पास आसवित जल होता है उसमें विद्युत का चालन नहीं होता, लेकिन जो वर्षा जल होता है उसमें विद्युत का चालन होता है। तो इसका हमें कारण बताना है कि ऐसा क्यों होता है। अब वो देखते हैं हम इसमें आगे। तो इसका कारण आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख ही रहा होगा कि आसवित जल विद्युत का चालन नहीं करता क्योंकि यह उदासीन होता है तथा हाइड्रोजन आयन जो हमारे H प्लस आयन होते हैं उत्पन्न नहीं करता है, जो विद्युत चालन के लिए उत्तरदायी होते हैं। ठीक है, क्योंकि जो हमारा आसवित जल होता है वो हमारा उदासीन होता है, वो हाइड्रोजन आयन उत्पन्न नहीं करता है, यानी कि H प्लस आयन उत्पन्न नहीं करता है। जो हमारा H प्लस आयन होता है उसी के कारण विद्युत का चालन होता है। अगर हमारे पास H प्लस आयन नहीं होंगे तो विद्युत का चालन भी नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं कि वर्षा जल में विद्युत का चालन क्यों हो जाता है। वो आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख ही रहा होगा कि वर्षा जल विद्युत का चालन करता है क्योंकि यह अम्लीय होता है तथा हाइड्रोजन आयन H प्लस उत्पन्न करता है, क्योंकि जो हमारा वर्षा जल होता है वो हमारा अम्लीय होता है। ठीक है, और वो हमारा H प्लस आयन भी उत्पन्न करता है जिससे हमारा विद्युत का चालन होता है। क्योंकि जो हमारा वर्षा जल होता है वो हमारा अम्लीय होता है। आपने यह सुन भी रखा होगा कि जब पहली बारिश पड़ती है तो उसमें नहाना नहीं चाहिए, क्योंकि जो वर्षा जल होता है वो हमारा अम्लीय होता है, उसमें अनेक प्रकार की गैसें मिली होती हैं जो कि वर्षा जल के साथ में गिरती रहती हैं। और उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आपकी समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर कर पूछ लेना। और आप इस क्वेश्चन को इस साल के लिए जरूर तैयार करके जाएं, इसके पूरे पूरे चांसेस हैं कि ये हमारा फिर से रिपीट हो सकता है। और अगर आप इसी तरीके के और भी क्वेश्चन से देखना चाहते हो तो मैंने इसकी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां पर आपको सभी प्रकार के क्वेश्चंस मिल जाएंगे, चाहे वो हमारे एक नंबर वाले हों, दो नंबर वाले हों, तीन या चार नंबर वाले हों। उस प्लेलिस्ट में आपको सभी प्रकार के क्वेश्चन मिल जाएंगे और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना। और इस प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना।